नमस्कार रसोई के चमतकार में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज के वीडियो में मैं आप से कुछ किचन के टिप्स शेर करने जा रही हूँ जो की छोटी छोटी रेसिपी के स्टाइल में है हमारे रोज का रुटेन इतना फास्ट होता है कि किचन में अधिक टाइम लगाना हम अफोर्ड नहीं कर सकते यहां मैं दो टिप्स बताऊंगी जिनसे हमारा समय तो बचेगा ही और खाने का स्वाद भी बरकरार रहेगा तो सबसे पहले बात करते हैं इमली की खाने में कई रेसिपीज में इमली का इस्तेमाल हम करते हैं जैसे सामबर, सौ ठादी तो चलिए इस रेसिपी में देखते हैं कि यह कितनी टाइम सेविंग और सफाई को ध्यान में रखते हुए हम इसे तयार कर सकते हैं मैंने ये इमली ले ली है इसी में पहले धो लूँगे ये देखिए मैंने इमली को धो लिया है अक्सर हम ऐसे ही धोते हैं और कई बार तो बिना धोय ही इसे भिगो दिया जाता है अब आप देखिए ये इमली धोने के बाद मैंने इसमें पानी डाल कर इसे भिगो दिया है ए अब मैं इसे gas on करके पैन को चूले पर चड़ा लेती हूं इसे अच्छी तरह से उबलने देंगे थोड़ा नमक हम इसमें डाल देते हैं क्योंकि चाहे नमकीन डिश में डाले या खटी मीथी डिश में नमक तो हमने डालना ही होता है देखिए अच्छे से ये उबल गई है अ अब ध्यान से देखिए इस बरतन में नीचे मिट्टी के कंड बच गए है ये बात विशेश द्यान में देने वाली है तो अब हम इसके पल्प को चम्मच के प्रेशर से नीचे रखे बरतन में निकाल लेंगे ये जो इमली का लिक्विड आप देख रहे हैं ये इस्तेमाल करने के लिए पूरी तरह से तयार है इसे आप किसी कंटे़नर में डालकर फ्रिज में स्टोर कर लींजिए आपको जब भी इसे किसी जिस में यूज़ करना है तो आप जट से निकाल कर इसका सीधह कर सकते हैं इस से आपका डिस बनाने की तयारी का बहुत सा समय बच जाएगा यह ready to use तयार हो चुकी है जो कि आपने साफ सफाई से घर में ही तयार किया है market में आज कल ready made सबी कुछ मिल जाता है लेकिन हम उस पर पूरा भरोसा नहीं कर सकते अब मैं आपके साथ एक और tip share कर रही हूँ वह है शगरकंदी को उसकी मिठास को बरकरार रखते हुए कैसे पकाएं आम तोर पर घरों में शकरकंदी को पानी में उबाला जाता है मैंने तो कई लोगों को उसमें मिठास रखने के लिए पानी में थोड़ी चीनी या गुर डालते हुए भी देखा है हम इस तरह से उसे पकाएंगे कि इन सब की जुरूरत ही नहीं पड़ेगी लीजिए इसे पकाते हैं आपके पास घर में कोई पुराना पैन पड़ा हो तो उसे यूज कर सकते हैं या फिर तबह पर ही उसका इस्तेमाल कर सकते हैं मेरे पास ये पुराना पैन पड़ा है, इसे मैं केवल ऐसे रफ कारियों में ही इस्तेमाल करती हूँ, ये दो शकरकंदिया मैंने ली हैं, इन्हें मैंने पानी में अच्छे से धो लिया है, इन्हें मैं गीला ही इस पैन में डाल रही हूँ, अब इसे मैं धककन से धक अब मैं फ्लेम को लो पर कर दूँगी चार-पांच मिनट तक हम इसे सिम पर पकने देंगे अब खोल कर एक चिम्टे की सहाइता से इस शगरकंदियों को पलट देते हैं और ढ़कन लगाकर दो-तिन मिनट तक और पकने देंगे अब खोल कर चेक कर लेते हैं चिम्टे के साथ उठाकर प्रेस करने पर ही पता चल रहा है कि शगरकंदी खाने के लिए तयार हो चुकी है बस गैस बंद कर दीजिए और इसे निकाल कर जब भी आपको खाना हो छील कर काट लें और टुकडों में काटकर सर्व कर सकते हैं जब आप इसका टेस्ट करेंगे तो आप स्वयं भी हैरान रह जाएंगे कि इसमें इतनी मिठास है ऐसा लगता है जैसे शक्कर भोल दी गई हो आप इसे चाट मसाला निम्बू नमक आदी डालकर सर्व कर सकते हैं अपने और परिवार के स्वास्ते को ध्यान में रखते हुए आ और अपने अनुभव रसोई के चमतकार पर अवश्य शेर कीजिएगा वाच करने के लिए धन्यवाद नमस्कार